हेलो एवरीवन, मैं रानी लता आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने recipe channel में और आज मैं लेकर आई हूँ summer recipe बहुत इजी और आप देख रहे हैं कि ये है custeredmilkshake जो आप अपने तरीके से बनाकर तैयार कर सकते हैं बहुत ही कम समय में, कुछ मिनटों में ही ये बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मीडियम फ्लेम पर मैं रख रही हूँ एक पैन। पैन में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो गिलास दूध। दूध में पानी नहीं डालना है और मीडियम फ्लेम ही रखना है तब तक जब तक कि हमारा दूध अच्छे से उबल ना जाए। तो इस तरह से पैन में दो गिलास दूध डाल दिया है। फिर हल्के हल्के मैं दूध को चला रही हूँ और दूध को हमें चलाना इसलिए है जिससे कि बिना पानी वाला जो दूध होता है वो हमारा जो है वो बर्तन की तली में लगने का डर रहता है, तो आप इसलिए चलाते रहना है। उसके बाद हमारा दूध अच्छे से उबल गया है, पक गया है, तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार मीठा। स्वाद के अनुसार मीठा डालने के बाद फिर हमें चलाना है जिससे कि मीठा एक जगह ना रहे, अच्छे से चल जाए और अच्छे से जल्दी से घुल जाए। उसके बाद ये मेरे पास वेनिला custered powder है, तो आज मैं इसी से ही milkshake बनाने जा रही हूँ जो बच्चों से बड़ों तक बल्कि सभी को बहुत पसंद आएगा। तो दूध हमारा अच्छे से उबल गया है, उसमें मीठा भी हमने अच्छे से डाल दिया है स्वाद के अनुसार। तो अब उबले हुए दूध में हमें क्या करना है कि दो स्पैचुला यानी कि दो बड़े चमचे हमें दूध लेना है एक कटोरी में और उस कटोरी में हम मीडियम साइज की चम्मच से दो चम्मच custered powder डालना है। अच्छे से डालना है, ऐसे मिलाना है जिससे कि इसमें गोली गुठलियाँ वगैरह ना रहे। लम्स तो बिल्कुल नहीं रहने चाहिए, नहीं तो फिर जो है ये पूरे दूध में जो है गुठलियाँ ही दिखाई देंगी। तो इसलिए हमें इकसार अच्छे से इसको अच्छे से मिक्स करना है और हमें अब फ्लेम को लो कर देना है। जब दूध हमारा अच्छे से उबल जाए तो फ्लेम को हमें लो कर देना है। फ्लेम को अब हमें लो ही रखना है, लो ही फ्लेम पर हमें अब ये दूध तैयार करना है। तो मैं यहाँ पर जो है custeredmilkshake के लिए दूध तैयार कर रही हूँ। तो हमने जो दूध में custered powder मिलाया है वो अच्छे से मिल गया है और फिर हमें इस तरह से एक हाथ से उस दूध को डालना है, दूसरे से स्पैचुला से चलाना है। तो चलाते चलाते क्या हुआ कि मेरा जो दूध है वो छिटक गया थोड़ा सा। तो आप थोड़ा ध्यान से पकाइए क्योंकि गर्मी का टाइम है, कहीं आपके हाथ पर ना गिर जाए, तो इसलिए आप संभल कर थोड़ा इस तरह से मिक्स कीजिएगा। फ्लेम को लो ही रखना है और जब कस्टर्ड मिल्क अच्छे से दूध में मिल जाएगा तो हमें इसको धीरे-धीरे चलाना है और फ्लेम को लो ही रखना है और इस तरह से हमें देखना है। और जब custered powder दूध में मिल जाता है तो हमारा दूध पकते पकते गाढ़ा होने लगता है। तो जब इतना गाढ़ा होने लगे कि स्पैचुला पे अच्छे से कोट होने लगे और हमें एक फिंगर की मदद से देखना है तो तब हमें फ्लेम को बंद करना है। यही कस्टर्ड मिल्क शेक की पहचान है और हमें इतना ही गाढ़ा रखना है और फिर उसके बाद हमें इसको ठंडा करना है। तो मैंने जो है इस दूध को ट्रांसफ़र कर दिया है एक बर्तन में और रख रही हूँ मैं एक पंखे के नीचे, जिससे कि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। और ठंडा होने के बाद मैं इसको एक घंटे के लिए फ्रीजर में रखूँगी, जिससे कि और अच्छे से ये ठंडा हो जाए। और उसके बाद एक घंटा फ्रीजर में रखने के बाद जब हमारा दूध अच्छे से ठंडा हो गया था तो ठंडा होने के बाद ही मैंने दूध को, यानी कि इस कस्टर्ड मिल्क को फ्रीजर में रखा है। और फ्रीजर के बाद अब मैं यहाँ पर सर्व कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर तीन गिलास लिए हैं। तो हाँ जी, दो गिलास दूध में मेरे यहाँ पर तीन गिलास ये कस्टर्ड मिल्क शेक बनकर तैयार हो जाएँगे। तो मैंने किए हैं कुछ इस तरह से सर्व। तो ग्लास के ग्लास में फर्स्ट मैंने डाले हैं मैंगो पीसेस, क्योंकि ये मौसम आम का है और बहुत ही मीठे और कई कई वैरायटी के आम आ रहे हैं। आप अपनी पसंद के आम ला करके इस तरह से मिल्क शेक बना सकते हैं। तो नीचे मैंने मैंगो डाले हैं पीसेस करके, ऊपर से मैंने ये ठंडा ठंडा कस्टर्ड मिल्क शेक डाला है। उसके ऊपर से फिर मैंने जो है आम के पीसेस कट की, अब आम के जो छोटे छोटे पीस मैंने कट किए थे फिर से ऊपर से डाले हैं। और फिर मैंने डाली है बच्चों की फेवरेट आइसक्रीम, ये strawberry ice cream. और उसके बाद मैंने यहाँ पर डाले हैं कुछ dry fruits जो बच्चों को और मुझे पसंद आते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिए हैं कुछ काजू और खरबूजे के बीज हैं और साथ में बारीक कट की हुई किशमिश हैं। तो इस तरह से आप अपने फेवरेट dry fruits डाल सकते हैं। और ऊपर से मैंने कुछ मीठे रंग बिरंगे दाने डाले हैं जो बच्चों को अट्रैक्टिव करेंगे इस शेक को पीने के लिए। तो इस तरह से मैंने ये मिल्क शेक यानी कि कस्टर्ड मिल्क शेक बनाकर तैयार किया है और इस तरह से गार्निश किया है watermelon के पीसेस से। तो आपकी चॉइस है कि आप इसको किस तरह से बनाना पसंद करते हैं, किस तरह से इसको पीना पसंद करते हैं, ये आपकी चॉइस पे निर्भर करता है। लेकिन जो मैंने तरीका बनाया है वो बहुत ही इजी, सस्ता और कम टाइम में बनने वाला है। अगर आप मेरी इस रेसिपी को पसंद करते हैं तो एक लाइक, comment, share और सब्सक्राइब ज़रूर kijiye और आपका एक सपोर्ट मुझे मोटिवेट करता है नेक्स्ट रेसिपी बनाने के लिए। तो इस तरह से हमारा कस्टर्ड मिल्क शेक बनकर तैयार हो गया है। अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को और बताइएगा कि आपको किस तरह की रेसिपी पसंद है। मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के बाद। Bye bye.